दोस्तों नमस्कार, learning by AP sir YouTube channel में आपका स्वागत है। इस video में हम UPSSSC PET के कुछ क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट हैं एग्जाम में पूछे जा सकते, उसका डिस्कशन देखेंगे। इस video में हम बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, डिटेल आपको देखना है तो दूसरा जो डेली क्विज कराई जा रही है टेलीग्राम चैनल पे, उसकी एक्सप्लेनेशन वीडियो आपकी यूट्यूब चैनल पे उपलब्ध है, तो उसमें आप देख सकते हैं, वहाँ काफ़ी डिटेलिंग हर टॉपिक की आपकी बताई जाती है। तो यहाँ जल्दी जल्दी से रिवीजन हो सके तो उसी के एवज में ये अलग से श्रृंखला शुरू की गई है। तो पहला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन, पत्तन का मतलब हुआ बंदरगाह, निम्नलिखित में से कौन था? तो बंदरगाह ये लोथल था, लोथल। और पूछा जा सकता लोथल किस नदी के किनारे था, तो ये भोगवा नदी ध्यान रखिएगा, गुजरात में है। कालीबंगा ये राजस्थान में है, और कालीबंगा से, कालीबंगन से जुते हुए खेत के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। कालीबंगन किस लिए इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ से जुते हुए खेत के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। मोहनजोदड़ो ये प्रमुख स्थल था, तो मोहनजोदड़ो से विशाल स्नानागार, विशाल स्नानागार के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। विशाल अन्नागार, स्नानागार, अन्नागार, स्नानागार ये सब पूछा जाए तो ये मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है, साक्ष्य ध्यान रखिएगा। अब यहाँ एक हम जल्दी जल्दी देख लेते हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता का उत्तरी पश्चिमी यानी उत्तरी दक्षिणी पूर्वी पश्चिमी छोर क्या था, तो हमने सुबह वाली भी video में बताया, फिर से आपको रिकॉल करवा देते। इसको पुआल, और पुआल के बाद इधर वाला पशु, और उत्तर में आपका उमा हो जाएगा, और दक्षिण में आपका हो जाएगा दामाद, दामाद। तो ये पूरब में पूछा जाए आलमगीरपुर जो हिंडन नदी के किनारे है, उत्तर में उत्तर छोर पूछा जाए तो आपका मांडा हो जाएगा जो कि चिनाब नदी के किनारे जम्मू कश्मीर में स्थित है, और पश्चिम में पूछा जाए तो सुतकांगेडोर हो जाएगा जो कि बलूचिस्तान या अफगानिस्तान में स्थित है और दास्क नदी के किनारे ये स्थित है। और उसके बाद फिर आपका दैमाबाद हो जाएगा, और दैमाबाद महाराष्ट्र में है। और किस नदी के, तो ये नदी पूछा जाए तो नदी प्रवरा या गोदावरी, प्रवरा ना आए तो गोदावरी को सर्च कीजिएगा तो इसका आंसर आपको मिल चुका होगा। अगला क्वेश्चन आते हैं, ये आपका शिवाजी, शिवाजी के गुरु का क्या नाम था? तो शिवाजी के गुरु का नाम रामदास था। रामदास ये महाराष्ट्र से संबंधित थे। और शिवाजी के बारे में हमने डिटेल जानकारी छत्रपति शिवाजी के बारे में जन्म से लेकर के सब कुछ डिटेल जानना है तो आपका पिछले के कल के video के डिस्कशन में हमने बताया, वहां से देख सकते हैं।
अगला, British East India, British East India Company की स्थापना के समय कौन यहाँ भारत में शासक था? तो याद रखिए 31 दिसंबर दो सोलह सौ ईस्वी में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है और इस दौरान पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ अट्ठावन से लेकर के 1605 तक का जो काल होता है ये अकबर का होता है। तो जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी बनी तो उस समय कौन था? अकबर, अकबर का काल था। उसके बाद पूछा जाए हॉकिंस कब आया, तो 1608 में आया और हेक्टर नामक जहाज से आया था, हेक्टर नामक जहाज से आया। ये कहाँ मिला? अकबर से। तो ये अकबर से व जहांगीर से 1608 वाला काल, ये 1605 से लेकर 1627 ये किसका काल शुरू हो जाएगा? ये आपका जहांगीर का शुरू हो जाएगा। तो जहांगीर से 1608 ईस्वी में आगरा के किला में मिलता है। उसके बाद 1615 में sir Thomas Roe, sir Thomas Roe का भारत आगमन होता है। तो ये सब आपके पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय किसके कौन था? तो यहाँ आपका अकबर था, ये ध्यान रखिए। अकबर के द्वारा ही ध्यान दीजिएगा भारत में कई सुधार किए गए, जिनमें दीन इलाही पूछा जाए, दीन इलाही किसने चलाया था? तो दीन इलाही, दीन इलाही अकबर के द्वारा चलाया गया था। अकबर के द्वारा ही पंद्रह सौ बासठ में कौन? तो पंद्रह सौ बासठ में जजिया को समाप्त किया गया। पंद्रह सौ तिरसठ में तीर्थ यात्रा कर को समाप्त किया गया था। अकबर के दरबार में ही नौ रत्न रहते थे, नौ रत्न। अब कमेंट में आप नौ रत्न के नाम लिखिएगा। अगला क्वेश्चन है, परम भागवत की उपाधि, उपाधि धारण करने वाला पहला गुप्त शासक कौन था? तो ये पहला गुप्त शासक था विक्रमा वो चंद्रगुप्त द्वितीय। और चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा ही विक्रमादित्य की, विक्रमादित्य की उपाधि धारण की गई थी। और भारत का नेपोलियन पूछा जाए तो भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो ये समुद्रगुप्त को कहा जाता। और इसके लिए प्रयाग प्रशस्ति या समुद्रगुप्त के लिए किसने, हर्षसेन इन्हीं के दरबार में रहता था, हर्षसेन के द्वारा समुद्र प्रशस्ति या प्रयाग प्रशस्ति की भी प्रयाग प्रशस्ति या इलाहाबाद प्रशस्ति पूछा जाए जिसका संबंध समुद्रगुप्त से है, किसने लिखा था? हर्षसेन के द्वारा लिखा गया था, लिखा गया था, ये ध्यान रखिएगा। अगला संविधान का निर्माता या संविधान का शिल्पी पूछा जाए तो संविधान को किसने लिखा है? तो आपको पता होगा भीमराव अंबेडकर। और भीमराव अंबेडकर की बुक आपका ध्यान रखिएगा, एनिहिलेशन ऑफ कास्ट के द्वारा, एनिहिलेशन ऑफ कास्ट नामक पुस्तक इन्हीं भीमराव अंबेडकर के द्वारा लिखी गई है। और दूसरी हु वर शूद्राज भी भीमराव अंबेडकर ने लिखा है। और प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष थे वो भी भीमराव अंबेडकर ही बनाए गए थे। जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। महात्मा गांधी, तो इनके बारे में डिटेल में आप समझोगे, इनके बारे में आप जानते हो। चंपारण अहमदाबाद खेड़ा आंदोलन उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस सौ अठारह में क्रमशः ये यानी क्या करते हैं, चलाते हैं। फिर महात्मा गांधी के द्वारा हरिजन हरिजन नामक संघ की स्थापना भी की जाती है। तो कुछ चीज़ें हमने यहाँ आपको बता दिया है। अगला है, एक सामान्य मानव में जो क्रोमोसोम की संख्या होती है, यानी क्रोमोसोम को गुणसूत्र कहा जाता, ये कितनी होती है? तो तेईस पेयर होते हैं, तेईस पेयर अर्थात टोटल कितने? छियालीस क्रोमोसोम पाए जाते हैं। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? छियालीस हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आते, इनमें से कौन प्रारूप समिति का सदस्य नहीं था? तो प्रारूप समिति में पता है यानी सात थे, एक तो आपके अंबेडकर हो गए, छः और बचे, तो छः आपको जैसे हम याद करवा रहे हैं वैसे याद रखिएगा प्रारूप समिति से। तो एक आपका अय्यर थे, अय्यर अय्यर थे, दूसरे आपके कौन थे? आयंगर थे, अय्यर आयंगर, और तीसरे आपका के एम मुंशी थे, के एम मुंशी, तो तीन ये हो गए। अगला आपके सादुल्ला थे, सादुल्ला सादुल्ला। अगला आपके थे कौन? तो T T Krishnamachari, T T Krishnamachari, T T Krishnamachari. उसके बाद फिर आपके कौन थे? माधव राव, माधव राव, माधव राव। ये टोटल हमने कितने बता दिए? छः प्लस एक यानी इज इक्वल टू सात। और इस प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इसके प्रारूप समिति के अध्यक्ष भीमराव अंबेडकर साहब थे। अब इसमें ध्यान दीजिएगा, डीपी खेतान, डीपी खेतान की मृत्यु हो गई थी, डीपी खेतान की मृत्यु हुई थी, तो डीपी खेतान की मृत्यु के आधार के स्थान पे कौन आए थे? तो ध्यान रखिएगा टी टी कृष्णाचारी आए थे। और एक आपके बी एल मित्र, बी एल मित्र, बी एन राव की जगह बी एल मित्र, बी एल मित्र आए थे, क्योंकि बी एन राव ने त्याग पत्र दे दिया था। तो ये आपका ध्यान रखिएगा, टोटल कितने थे इसमें? सात। अब अगला कहाँ क्वेश्चन पूछ रहा, अगला क्वेश्चन इसमें तो प्रारूप समिति का कौन सदस्य नहीं था पूछ रहा। तो अभी आपने देखा के एम मुंशी थे, सादुल्ला थे, मोहम्मद सादुल्ला थे, अयंगर थे, और उसके बाद जवाहरलाल नेहरू इसके नहीं थे। योजना समिति उन्नीस सौ अड़तीस में बनी थी। योजना समिति के अध्यक्ष कौन थे? यही जवाहरलाल नेहरू बने थे। अगला संविधान में, संविधान में कैबिनेट शब्द का प्रयोग हुआ है, तो एक बार केवल कैबिनेट शब्द का प्रयोग संविधान में किया गया, वो आर्टिकल तीन सौ बावन में है, वो भी कौन से? चौवालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से इसका प्रयोग किया गया है, तीन सौ बावन मोरारजी देसाई के प्रधानमंत्री के काल में। लोकसभा का कार्यकाल कितनी बार इंक्रीज किया गया? तो एक बार इंक्रीज किया गया उन्नीस सौ पचहत्तर और सतहत्तर, जो दो इमरजेंसी लगी थी, उन्नीस सौ इकहत्तर में एक इमरजेंसी और दोनों को उन्नीस सौ सतहत्तर में समाप्त किया गया था, और दूसरी आपकी उन्नीस सौ पचहत्तर से सतहत्तर के बीच लगी, एक उन्नीस सौ इकहत्तर लगी थी। इस दौरान लोकसभा का कार्यकाल इंक्रीज किया गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा एक बार। वर्तमान में कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो वर्तमान समय में केंद्र शासित प्रदेश की संख्या पूछ रहा है, तो ये है अट्ठाईस राज्य हैं, आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, ये नौ हो गए थे, लेकिन हाल ही में दादरा एवं दादरा नगर हवेली, दादरा नगर हवेली एवं दमन दीव को क्या कर दिया, मर्ज कर दिया गया है। तो इससे आपका जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख आप देखोगे, इन दो के केंद्र शासित के बाद संख्या कितनी हो गई थी, नौ केंद्र शासित प्रदेशों की हो गई थी, लेकिन दादरा एवं नगर हवेली तथा दमन दीव को मिला दिया गया तो वर्तमान में संख्या हो गई है आठ। अगला, उत्तरी गोलार्ध का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो उत्तरी गोलार्ध में पहले सारे महाद्वीपों की बात कर लेते हैं। तो आपका सबसे पहले सात महाद्वीप हैं, ये आपको पता होना चाहिए और इनका क्रोनोलॉजी भी पता होना चाहिए। ये आपका दक्षिणी अमेरिकी महाद्वीप, ये आपका उत्तरी अमेरिका महाद्वीप, ये आपका अफ्रीका महाद्वीप, अफ्रीका से लगा हुआ ये आपका कौन है, एशिया महाद्वीप है। एशिया के बाद आपका ये यूरोप महाद्वीप है। इसके नीचे तो समझिएगा नंबर एक पे एशिया महाद्वीप आएगा, एरिया वाइज लगाइए। नंबर दो पे अफ्रीका महाद्वीप, नंबर तीन पे उत्तरी अमेरिका, नंबर चार पे आपका कौन आएगा, दक्षिणी अमेरिका, नंबर पाँच पे यहाँ बर्फ से घिरा हुआ अंटार्कटिका महाद्वीप आएगा, नंबर छः पे आपका यूरोप आएगा और सबसे लास्ट में ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप आता है। तो उत्तरी महाद्वीप में इसमें पूछ रहा, तो ये उत्तरी महाद्वीप इसमें देखिए यहाँ से विषुवत रेखा खींचिए और विषुवत रेखा पर स्थित देशों को भी आप याद रखिएगा। तो इसका याद रखिएगा सात ट्रिक क्या है, ई सी बी से जी के जय के इस माइक, तो आपका कौन हो जाएगा, इक्वेडोर, और उसके बाद आपका कोलंबिया, फिर बी से आपका ब्राजील हो जाएगा, साओ टोमे प्रिंसिपी हो जाएगा, और गे से आपका गेबोन हो जाएगा, के से कांगो हो जाएगा, वाई से आपका आपका कौन हो जाएगा, यानी आपका कांगो, कांगो के बाद आपका जायरे, जे से हो जाएगा, वाई से युगांडा हो जाएगा, के से केन्या हो जाएगा, एस से सोमालिया हो जाएगा, फिर मालदीव हो जाएगा, माइक से आई से इंडोनेशिया हो जाएगा, के से किरबाती। इतने देश आपके विषुवत रेखा पर स्थित हैं, इनको आप फिर से रिवाइज करिएगा तो आपको पता हो जाएगा। उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा महाद्वीप पूछ रहा है तो कौन, यूरोप हो जाएगा। दक्षिणी गोलार्ध का सबसे छोटा महाद्वीप पूछता तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप हो जाता। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, दक्षिणी, ये कहाँ पूछ रहा है, उत्तरी गोलार्ध का सबसे छोटा महाद्वीप कौन है, तो इसका आंसर हो जाएगा यूरोप। आगे देखते हैं अगला, आ, यहीं पर एक चीज़ और समझ लीजिए, जो पैसा से याद रखिएगा, पैसा ये महासागरों का आर्डर है। प्रशांत महासागर सबसे लार्जेस्ट है, उसके बाद अटलांटिक, उसके बाद इंडियन हिंद महासागर, उसके बाद साउथ महासागर या इसको दक्षिण सागर के नाम से जाना जाता, उसके बाद आपका महासागर, उसके बाद लास्ट में आर्कटिक महासागर का नंबर आता है। ये एरिया वाइज है। अगला, राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता? तो ये मनाया जाता हर साल तेरह फरवरी और 2014 से इसकी शुरुआत की गई और ये भारत की कोकिला, जिसे नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है, यानी कि सरोजिनी नायडू की जन्मतिथि को हम राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाते हैं। और सरोजिनी नायडू 1925 में भारतीय कांग्रेस जो होगा उसका अधिवेशन की पहली भारतीय महिला होंगी, पहली भारतीय, शब्दों पे गौर कीजिएगा, भारतीय महिला अध्यक्ष होंगी जो अध्यक्षता करेंगी। लेकिन पहली भारतीय पूछा जाए तो 1970।
जो कानपुर का अधिवेशन हुआ था इसकी अध्यक्षता एनी बेसेंट के द्वारा की गई थी। तो दोनों को ध्यान रखिएगा। अगला अनुवर्त योजना, तो पंचवर्षीय योजना की बात हो रही, उनमें अनुवर्त योजना 1978 से लेकर के उन्नीस सौ तिरासी के बीच चलती है। इसी को रोलिंग मॉडल के आधार पर इसे जाना जाता, रोलिंग मॉडल पे ये आधारित थी। पहली पंचवर्षीय योजना पूछा जाए तो पहली पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन चलती है, ये आपकी हैरड डोमर मॉडल पे होती है। उसके बाद दूसरी पंचवर्षीय योजना याद रखिएगा उन्नीस सौ, उन्नीस सौ छप्पन से लेकर के उन्नीस सौ इकसठ चलती है, पीसी महालनोबिस मॉडल पे आधारित होती है। और तीसरी पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस मॉडल और उसके बाद सुखमय चक्रवर्ती, ये सब मॉडल पे आधारित होती। तो आगे ये सब आप देखेंगे। अगला, अशोक ने सांची का स्तूप कहाँ बनवाया था? तो अशोक ने सांची का स्तूप पूछ रहा कहाँ बनवाया था, तो सांची का स्तूप मध्य प्रदेश में बना है। कहाँ बना है? मध्य प्रदेश में सांची का स्तूप बनवाया था। मध्य प्रदेश में आओगे तो यहाँ के कुछ आपके आ, जैसे आपका मध्य प्रदेश के जो नेशनल पार्क हैं वो आप ध्यान रखिएगा, ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, पूछे जाते हैं। और मध्य प्रदेश का अगर हम उसमें लगाएं एरिया वाइज क्षेत्रफल में, नंबर एक पे राजस्थान का नंबर आता है, एरिया वाइज लगाएं नंबर दो पे मध्य प्रदेश का आता है, और नंबर तीन पे अगर लगाएं तो नंबर तीन पे आपका किसका आ जाएगा, महाराष्ट्र का, और चौथे नंबर पे यूपी है, यूपी है, ये ध्यान रखिएगा। अगला, और उसके बाद कान्हा, पेंच, बांधवगढ़, ये आपके जो नेशनल पार्क हैं ये मध्य प्रदेश में स्थित हैं। भारत के पड़ोसी देश मालदीव के बारे में असत्य कथन बताना है, तो ये आपका भारत है, यहाँ पर आपका मालदीव है नीचे, तो ये ध्यान रखिएगा। या हिंद महासागर में स्थित सही है, या भारत के उत्तर में, ये गलत है क्योंकि भारत के दक्षिण में स्थित है, तो ये गलत। इसकी राजधानी माले सही है, या एशिया का सबसे छोटा देश है, ये भी आपका सही है मालदीव के बारे में। अगला, पुस्तक उसके लेखक के बारे में कौन आपका सही है कौन गलत है पूछ रहा, तो ये ध्यान रखिएगा कौन, तो इसमें I am no मसीहा, ये तो काफ़ी फेमस पुस्तक है, सोनू सूद की है, सोनू सूद की। इसको यूएन ह्यूमी, सोनू सूद को यूएन ह्यूमी ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड भी दिया गया, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद अगला जो नाम दिया गया रसाथी, the other side and the other side of transgender, the the southern Chronicle, ये इनकी पुस्तक है। Your best day is today, Sarabpreet Singh की ये नहीं है, यही आपका गलत है। बाकी आपका टिल we one Randeep Guleria का है, ये आपका इसका आंसर सही है। चंद्रगुप्त द्वितीय ने उज्जैनी के अंतिम शासक रुद्र सिंह तृतीय को कब पराजित किया था, ये आपका सन पूछ रहा है। कौन? चंद्रगुप्त द्वितीय ने उज्जैनी के अंतिम शासक रुद्र सिंह तृतीय थे, इनको कब पराजित किया था, इसको आप कमेंट के माध्यम से लिखकर बताइएगा कब पराजित किया। इसको हमने जो डेली क्विज डिटेल में डिस्कशन हो रहा वहाँ पर भी काफ़ी डिटेल में डिस्कस किए हैं कि चंद्रगुप्त द्वितीय ने रुद्र सिंह तृतीय को पराजित किया था, पराजित किया था, वहाँ देखो को मिल जाएगा। तो यहाँ अगला है, अगला क्वेश्चन, गांधी जी को टाइम मैगजीन के पर्सन ऑफ द ईयर के लिए किस वर्ष चुना गया था? तो गांधी जी को 1930 में पर्सन ऑफ द ईयर चुना गया। वर्तमान में पूछा जाए तो कमला हैरिस जो अमेरिका के उपराष्ट्रपति हैं तथा तथा अमेरिका के राष्ट्रपति, अमेरिका के राष्ट्रपति को चुना गया है संयुक्त रूप से person of the year, person of the year, ये ध्यान रखिएगा। अगला है प्रियदर्शिका रत्नावली नागानंद। प्रियदर्शिका, प्रियदर्शिका रत्नावली नागानंद, ये आपकी हर्षवर्धन के द्वारा लिखा गया है। हर्षवर्धन का काल पूछे तो 606 से लेकर 647 के बीच है और इसी के काल में ह्वेनसांग चीनी यात्री ह्वेनसांग भारत आता है और इसी के द्वारा सी यू की नामक यात्रा वृत्तांत लिखा जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? हर्षवर्धन। कौन कौन सी इनकी पुस्तकें हो गई? प्रियदर्शिका, रत्नावली, नागानंद। आरंभ में हर्षवर्धन की राजधानी थानेश्वर थी, बाद में राजधानी परिवर्तित करके कन्नौज ले गए थे। अगला निम्नलिखित में से कौन से पेयर हैं जो हल्की, सबसे हल्की धातु सबसे भारी धातु का है? तो ये आपको पता होगा। तो इसमें आपका लिथियम सबसे हल्की धातु है, ऑस्मियम सबसे भारी धातु है। आपका पीरियाडिक टेबल में आपके पिछले वीडियो में डिटेल समझना है तो देख सकते हैं। अगला कार्बोनिल क्लोराइड का सूत्र क्या है? तो ये C A O C L two है। C A O C L two को कार्बोनिल क्लोराइड कहा जाता। अगला सदिश राशि, अदिश राशि, इसके बारे में जानती हो। आ, ऐसी राशियां जिनको दर्शाने के लिए, व्यक्त करने के लिए परिमाण या मात्रा के साथ साथ एक निश्चित दिशा की भी आवश्यकता होती है, उनको सदिश राशियां कहा जाता। और जिनके लिए केवल परिमाण की आवश्यकता होती, निश्चित दिशा की आवश्यकता नहीं होती, उन्हीं को अदिश राशि कहा जाता है, कहा जाता है। तो आप इसमें आइए, अदिश राशि पूछ रहा तो अदिश राशि ऊर्जा हो जाएगा, क्योंकि वेग, संवेग, विस्थापन ये सब सदिश राशि में एक निश्चित दिशा की आवश्यकता होता है। अगला कुत्ता का वैज्ञानिक नाम पूछ रहा, कुत्ता का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो कुत्ता का नाम वैज्ञानिक नाम है केनिस फैमिलियारिस। केनिस फैमिलियारिस कुत्ते का वैज्ञानिक नाम है। कॉलर कोशिकाएं किसमें पाई जाती हैं? तो ये कॉलर कोशिकाएं है इस किसमें पाई जाती? स्पंज में। कॉलर कोशिकाएं किसमें पाई जाती हैं? तो स्पंज में पाई जाती हैं। हाल ही में किस वैज्ञानिक को तीसवां कौन सा तीसवां कौन सा तीसवां जी डी बिरला पुरस्कार से सम्मानित किया गया? ये सम्मानित किया गया सुमन चक्रवर्ती को, सुमन चक्रवर्ती को। अगला हाल ही में सिंधुदुर्ग, सिंधुदुर्ग ध्यान दीजिएगा, हाल ही में सिंधुदुर्ग क्षेत्र के जैव विविधता को विरासत स्थल में घोषित किया गया है। ये कहाँ है? तो सिंधुदुर्ग को जैव विविधता विरासत स्थल में घोषित किया गया, ये महाराष्ट्र में है, महाराष्ट्र में है। ध्यान दीजिएगा, महाराष्ट्र में ही कई अन्य चीज़ों की खोज हुई, तो ये अभी तुकाराम ओबले के नाम पर, ध्यान दीजिएगा, तुकाराम ओबले, तुकाराम ओबले के नाम पर ही अभी यहाँ पर एक स्पाइडर की जो है उसका नामकरण किया गया है, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद आपका यहाँ पर हिरन।
सिस्टूरा, हिरनकेशी सिस्टूरा नामक मछली की भी एक सिंधुदुर्ग से ही खोज की गई थी। तो ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि उड़ीसा में देश का सबसे, देश का सबसे बड़ा स्टेडियम, हॉकी स्टेडियम की नींव रखी गई, इसका नाम कहाँ? तो ये उड़ीसा में कहाँ बिरसा मुंडा के नाम से जाना जाएगा और उड़ीसा के रावर, राउरकेला में, उड़ीसा के राउरकेला में इसे स्थापित किया जा रहा है। राउरकेला में इसे स्थापित किया जा रहा है। अगला, हाल ही में किस देश का पहला फागुन उत्सव मनाया गया? तो देश का पहला फागुन उत्सव ये बांग्लादेश में मनाया गया है। अगला, आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में 2021 में भारत का क्या स्थान है? तो इसमें भारत का स्थान पूछे, भारत 121 है। टोटल देश पूछे तो टोटल एक सौ चौरासी देशों की रैंकिंग की गई थी। नंबर एक पे कौन रहा है? तो नंबर एक पे सिंगापुर रहा है। नंबर दो पूछे तो न्यूजीलैंड रहा है, न्यूजीलैंड रहा है। नंबर तीन पूछे, नंबर एक हो गया, दो हो गया, नंबर तीन पूछे तो इसमें नंबर तीन पे कौन रहा है? तो ऑस्ट्रेलिया रहा है, ऑस्ट्रेलिया रहा है नंबर तीन पे। नंबर चार पूछे तो नंबर चार पे इस पे कौन रहा? तो ये स्विट्जरलैंड रहा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ इक्कीस। आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। तो आपको ये अगर कोई सुझाव देना है तो कमेंट के माध्यम से आप सुझाव दीजिए, तो आपको उसको अगले वीडियो में शामिल कर लिया जाएगा अगर आपका सुझाव आता है। धन्यवाद, फिर अगले वीडियो में मिलेंगे। धन्यवाद।